नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूँ Sensible के इस नए प्रोड़क्ट डेमो सेशन में तो आज का प्रोड़क्ट डेमो सेशन है इजी आप्शन्स पर तो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि आप इजी आप्शन्स की मदद से कितनी आसानी से आप्शन्स में ट्रेडिंग कर सकते हैं परंतु, आगे बढ़ने से पहले, अगर आपने Sensible के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके Sensible के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि अगर आगे फ्यूचर में कोई वीडियो आता है, तो आपको उसकी नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, तो दोस्तों आप Options Trading में अपनी शुरुवात करना चाते हैं पर आपने सुना है कि यह जो है Options Trading जो है वो बहुत ही risky बिजनस है यहाँ पर लोग अपना 1000 रोपया को देते हैं जब Market Crack होता है या Market बहुत बड़ा Gap Up या Gap Down देता है तो मान लिए अगर मैं आपसे कहता हूँ कि मैं आपको एक ऐसी Strategy दूँगा जिसमें केवल आपको Max to Max 4-5,000 या एक Fixed Amount आपका Loss रहेगा चाहे Market 1% मूँव करता है चाहे 2% मूँव करता है या 10% मूँव करता है आपके View के Against और ये आपको केवल किस तरह करना है ये आप कर सकते हो केवल Market में Up, Down और Neutrally Guess करके अब यहाँ पर अगर आप Options के बारे में उतना नहीं जानते हैं तो भी कोई फरक नहीं पड़ता क्यूंकि आपको केवली Guess करना है कि Market उपर जाएगा या नीचे जाएगा और हम आपको Strategies देंगे Trade करने के लिए ठीक है दूसरा इसमें Limited Loss है इन Strategies में जो भी Strategies आपको मिलेंगी इनमें Limited Loss रहेगा इससे आपका जो Capital है वो Protected रहता है और एक Peace of Mind हमेशा आपके साथ रहता है कि आपको एक Particular Amount से ज्यादा Loss नहीं होगा तो चलिए इस Feature को देख Management में Easily Trade कर सकते हैं एक USD INR, Nifty और Bank Nifty तो यहाँ पर हम आपसे यह पूछेंगे कि आपका Nifty को लेकर View क्या है इस Thursday तक ठीक है तो आप कहते हैं कि मेरा View है कि Nifty ऊपर जाएगा ठीक है तो जैसे ही मैं इस तक क्लिक करता हूं तो मुझे तीन Strategies यहाँ पर दिखाई देती है त ठीक है अब यहाँ पर आप यहाँ देख सकते हैं कि हर एक Strategy में आपको Maximum Profit कितना होगा, Maximum Loss कितना होगा, आपको कितने Fund की जरूरत है उस Particular Trade को लेने के लिए और उसकी कितनी Probability है Profit में Convert होने की अब यहाँ पर अगर मैं एक नया व्यक्ति हूँ, Options में तो मुझे यही केवल चीज़े चाहिए कि जब मुझे Profit हो रहा है तो मुझे कितना Profit होगा, और अगर मुझे Loss होता है तो मुझे कितना Loss होगा, तो यहाँ पर अगर मैं इस Trade को देखता हूँ, तो यहाँ मुझे साड़ेती नजार का Profit हो रहा है, साड़ेती नजार का Loss हो रहा है, 1 to 1 का Trade है, और अगर मैं इसके डीटेल में जाता हूँ, तो यहाँ पर मुझे बताता है कि कब मुझे Profit होगा, और कब मुझे Loss होगा, और मेरा Break Even कितना होगा, और अगर आप एक New Beginner है, तो आपको मेरे हिसाब से इन तीन चीज़ों के अलावा, किसी चौती चीज़ की जरूरत नहीं है, कि आपका जो Max Profit हो कितना होगा, और कब होगा, Max Loss कितना होगा, और आपका Break Even कितना होगा, तो अब मुझे यहाँ पर इससे कोई मतलब नहीं है कि भाई, आप अंदर Call ले रहे हैं, Put ले हैं, क्या ले रहे हैं, बट मुझे जो जो डेटा चाहिए, मुझे यहाँ पर मिल गया, अब मुझे अगर यह ट्रेड पसंद आता है, तो मैं इस ट्रेड परटन पर क्लिक करके अपने ट्रेड को execute कर सकता हूँ, और अगर मुझे इस ट्रेड को virtually ट्रेड करना है, अपने virtual portfolio में trade करना है, मुझे without my real money उसको trade करना है, तो मैं इसको virtual portfolio में भी add कर सकता हूँ, तो वही यही चीज मैं bank nifty के साथ भी कर सकता हूँ, अगर मेरा view bank nifty में neutral है, तो फिर से आपको वही तीन options मिलते हैं, एक wide range की neutrality के लिए, एक small range की neutrality के लिए, और एक बहुत ही small range की neutrality के लि आप जो margin requirement है, वो बहुत ही कम होता है, मतलब अगर आप इस particular trade को देखेंगे, तो यहां पे आप इस trade को 600 या 700 रुपर में भी trade ले सकते हैं, तो 2000 के अंदर अंदर भी आप in USD INR में trade कर सकते हैं, तो it's a very good instrument to practice about options, तो दोस्तों इस तरह से आप इतनी आसान इसे options में trading भी कर स सकते हैं, तो अगर आपको किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए, options related, platforms related, तो आप हमें help at date sensible.com पर contact कर सकते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो and happy trading with sensible.